कि आपने यूज़र नेम पासवर्ड डाला, रिक्वेस्ट गई सर्वर में, उसने Session आईडी दे दी, वो आपके कुकी में स्टोर हो गई। नेक्स्ट टाइम जब यूज़र रिक्वेस्ट करेगा तो वो Session आईडी कुकी में पड़ी हुई है, तो सर्वर आइडेंटिफाई कर लेगा कि यही यूज़र है, ठीक है। सर्वर आइडेंटिफाई कर लेगा और आप होम पेज पे चले जाओगे। बट यहाँ पे ना कुछ चीज़ें भी हैं। अब सिक्योरिटी की बात तो देखो हर जगह आती है। मान लो आपके ब्राउज़र में वो Session आईडी है और वो Session आईडी अगर मैं कॉपी कर लूँ और अपने फ्रेंड को दे दूँ और वो अगर वो सेम कुकी अपने ब्राउज़र में बना ले और वो Session आईडी वहाँ डाल ले तो वो लॉगिन कर जाएगा, ठीक है।
सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले बोलना चाहूँगा, हमारे चैनल पे चल रहा है Giveaway, तो जिन लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया है डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है। वीडियो को ध्यान से पहले देख लेना क्या मैंने क्राइटेरिया बताया है। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को रिजल्ट अनाउंस करूँगा और इस बार एक नहीं दो नहीं पांच Giveaway हमने रखे हैं, पांच कोर्सेज हैं, पी एच पी, JavaScript, पूरा डिस्क्रिप्शन मैंने एवरीथिंग डिटेल में वीडियो बना रखा है। डिस्क्रिप्शन में जाओ, अगर पार्टिसिपेट नहीं किया तो जल्दी जाओ पार्टिसिपेट कर लो, ठीक है। तो अब चलिए आगे वीडियो एंजॉय कीजिए।
ओके, सो हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे। आज मैं बात करने वाला हूं कुकी Session के बारे में, local storage के बारे में और session storage के बारे में, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, कोई भी आपसे कभी भी पूछ सकता है और ये मैटर नहीं करता कि आप पीएचपी डेवलपर हो, जावा डेवलपर हो, पाइथन डेवलपर हो, आप कोई भी डेवलपर हो, आपसे ये सवाल कोई भी पूछ सकता है। तो मैं best of my knowledge example के साथ आपको बताऊंगा और इसके बाद ऐसी मैं और वीडियोस भी बनाऊंगा, Session हाईजैकिंग के बारे में भी हम बात करेंगे। तो मैं मिक्स नहीं कर रहा यहाँ पे, हम स्टेप बाय स्टेप समझते हैं और ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए, ताकि जो आने वाली वीडियोस होंगी ऐसी जो इंटरव्यू के टाइम पे कभी-कभी पूछ लेता है आपसे इंटरव्यूअर, वो आपको हेल्प करें। तो शुरू करते हैं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो क्या करना है आपको पता है ना, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं लेके आता रहता हूँ और जो आपको एक नॉलेज दे और आप अच्छे से सोच पाओ और किसी को आंसर कर पाओ, ठीक है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। और technicalsuneja dot com is live on Google, जैसा आप देख रहे हो, तो ये आप चेकआउट कर सकते हो। मैं सोर्स कोड आर्टिकल्स डालता रहता हूँ यहाँ पे, तो वहाँ से आप सोर्स कोड डाउनलोड भी कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं किसी लैंग्वेज की बात नहीं करता कि मैं इस लैंग्वेज में बताऊंगा आपको कुकी क्या होता है, मैं इस लैंग्वेज में बताऊंगा आपको Session क्या होता है, ऐसा कुछ नहीं होता। <laughs> कॉन्सेप्ट है, हर लैंग्वेज में होते हैं, सेम ही होते हैं। देखो कुकी के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे मैं खाने वाले कुकी की बात नहीं कर रहा, हम यहाँ पे कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं जो हम यूज़ करते हैं। अब देखिए कुकी होता क्या है। कुकी गाइज आपके ब्राउज़र के अंदर बनती है, मतलब क्लाइंट साइड जो आपकी मशीन है, जो मशीन आप यूज़ कर रहे हो ना, बहुत ही आम भाषा में बताऊंगा मैं आपको, आपके ब्राउज़र में आप चेक कर सकते हो, ऑप्शन में जाके, सेटिंग में जाके कुकी सर्च करना आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो आपने देखा होगा बहुत बार आप किसी वेबसाइट पे जाते हो, कोई प्रोडक्ट सर्च करते हो, ठीक है, उसके बाद वो प्रोडक्ट्स की ऐड आनी शुरू हो जाती है आपको। कैसे भाई? मतलब मैंने सर्च किया एक वेबसाइट पे जाके किसी मोबाइल के बारे में, ठीक है, और वो उसकी ऐड मेरे को आ रही है, ठीक है, वो जा ही नहीं रही है, उसको हटाया कैसे जाता है वही बताऊंगा। तो कुकी क्या है? It is just use to identify the user. User को पहचानने का एक तरीका है कुकी, ठीक है। आप किसी वेबसाइट पे जाते हो, ईमेल डालते हो, पासवर्ड डालते हो, एक होता है वहाँ पे रिमेंबर मी का ऑप्शन, देखा होगा चेक बॉक्स हर वेबसाइट पे होता है। जैसे उस पर टिक कर दोगे, ओके कर दोगे, तो वो जो आपकी इन्फॉर्मेशन है ना, वो आपकी ब्राउजर में स्टोर हो जाती है। यूज़र नेम पासवर्ड स्टोर नहीं होता, ठीक है। जैसे कि वो रिक्वेस्ट गई सर्वर के पास, तो सर्वर क्या करता है, एक सेशन आईडी जनरेट करता है, वो सेशन आईडी आपकी कुकी में स्टोर हो जाती है। सर और क्या क्या स्टोर होता है कुकी के अंदर? आपने लास्ट पेज क्या विजिट किया, आपने किस किस प्रोडक्ट पे क्या क्लिक किया। अब वो डिपेंड करता है कि जो भी वेबसाइट पे आप विजिट कर रहे हो ने उस पर क्या क्या एक्शन कर रखे हैं। सर एक्शन मतलब, एक्शन मतलब ये कि जैसे कि उन्होंने कर रखा है कि यूजर अगर किस किस टैब पे क्लिक कर रहा है वो भी कुकी में स्टोर हो। तो वो सब चीज़ें जो आप एक्टिविटीज़ करोगे, आपने लास्ट विजिट कब किया, कौन सा प्रोडक्ट विजिट किया, वो सारी इन्फॉर्मेशन ना आपके ब्राउज़र में जो फाइल बनती है एक, वो स्टोर हो जाएगी वहाँ पे, ठीक है। आप देख भी सकते हो वो सब चीज़ें, ठीक है। वो आप नॉर्मली आपको ब्राउज़र की सेटिंग में जाना है, वहाँ आप देख सकते हो। या फिर जो लोग डेवलपर्स हैं, आई थिंक सब डेवलपर्स ही देख रहे होंगे इस वीडियो को, तो इंस्पेक्ट करके डेवलपर टूल खोल के नेटवर्क storage में जाके आपको local storage भी मिलेगा, Session storage भी मिलेगा और कुकी भी मिलेगा, तो वहाँ सब चीज़ें आप देख सकते हो। एक काम कीजिएगा, फेसबुक लॉगिन करना और कुकी को डिलीट मार देना, लॉग आउट हो जाओगे आप। सात तरीके की कुकी फेसबुक भेजता है, हमारे ब्राउज़र में स्टोर करता है। मैं परसों बैठा हुआ था तो मैंने क्या किया, मैंने फेसबुक लॉगिन किया, तो मैं देख रहा था कि क्या क्या भेज रहे हैं ये, तो मैंने चेक किया तो फेसबुक मैंने लॉग आउट किया, मतलब लॉग आउट वैसे लॉग आउट नहीं किया, मतलब कुकी को डिलीट कर दिया, लॉग आउट हो गया। तो सेवन तरीके की उन्होंने वो हमें भेजते हैं आईडी और वो कुकी में स्टोर हो जाती है, ठीक है। तो कुकी क्या है गाइस, एक कॉन्सेप्ट है, किसी भी लैंग्वेज में हो सकता है, आपके ब्राउजर में स्टोर हो जाता है। अब यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, लोगों को डाउट होता है, इस पर मैं और भी वैसे बात करूँगा आगे कि सर मैं जो प्रोडक्ट विजिट करता हूँ किसी अमेजन या फ्लिपकार्ट पे, बाद में मुझे उससे रिलेटेड एड्स आनी शुरू हो जाती हैं। गाइज वो वेबसाइट का वहाँ पे रोल नहीं है, वहाँ पे आता है एडसेंस, गूगल एडसेंस पिक्चर में आता है। तो जो भी आपकी सर्च हिस्ट्री होती है ना, वो वहाँ से उठा लेता है और आपको उसी से रिलेटेड एड्स दिखानी शुरू कर देता है। इस चीज़ को अगर अवॉइड करना है तो आप सर्च हिस्ट्री डिलीट कर दो। और आपके ब्राउज़र में ये भी ऑप्शन होता है कि आप नहीं चाहते कुकी को परसिस्ट करवाना अपने ब्राउज़र में, तो वहाँ पे टोगल बटन होता है, उसे अगर आप डिसेबल कर दोगे तो कोई भी कुकी आपके ब्राउज़र में इंस्टॉल नहीं होगी। बट येस, मोस्टली जितनी वेबसाइट्स होती हैं सारी कुकी एनेबल होती हैं, तो अगर आपकी, अगर आपने कुकी को डिसेबल कर दिया तो वो आपको कहेंगी कि पहले आप कुकी को एनेबल करो, ठीक है, क्योंकि आप लॉगिन नहीं कर पाओगे, वो चलेगी नहीं चीज़ें। तो कुकी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है और कुकी का साइज़ क्या होता है, फोर के बी, चार के बी तक आप डेटा स्टोर कर सकते हो, ठीक है। अब ये तो था कुकी जो क्लाइंट मशीन पे बनती है, क्लाइंट साइड पे बनती है, ठीक है। क्या फ़ायदा मिलता है कुकी से? अब सिंपल सी बात है, इसको थोड़ा सा और अच्छे से समझेंगे तो मैं आपको बताता हूँ कि आपने यूज़र नेम पासवर्ड डाला, रिक्वेस्ट गई सर्वर में, उसने सेशन आईडी दे दी, वो आपके कुकी में स्टोर हो गई। नेक्स्ट टाइम जब यूज़र रिक्वेस्ट करेगा तो वो सेशन आईडी कुकी में पड़ी हुई है, तो सर्वर आइडेंटिफाई कर लेगा कि यही यूज़र है, ठीक है, सर्वर आइडेंटिफाई कर लेगा और आप होम पेज पे चले जाओगे। बट यहाँ पे ना कुछ चीज़ें भी हैं। अब सिक्योरिटी की बात तो देखो हर जगह आती है। अब मान लो आपके ब्राउज़र में वो Session आईडी है और वो Session आईडी अगर मैं कॉपी कर लूँ और अपने फ्रेंड को दे दूँ और वो अगर वो सेम कुकी अपने ब्राउज़र में बना ले और वो Session आईडी वहाँ डाल ले तो वो लॉगिन कर जाएगा। ठीक है, इसलिए अपने सिस्टम पे हम एंटीवायरस डालते हैं। अब देखो ब्राउज़र के, एक ब्राउज़र ही तो है वो, अब कोई भी बंदा JavaScript की स्क्रिप्ट बना ले और वो आपकी Session आईडी उठा ले, तो अब इसलिए एंटीवायरस डाले जाते हैं और मालवेयर सॉफ्टवेयर डाले जाते हैं ताकि कोई भी ऐसी एक्टिविटी करे तो हमारा एंटीवायरस से ब्लॉक कर दे। ठीक है, तो इसके सोल्यूशन इस तरीके से अवेलेबल हैं। वो हम अब मान लो किसी के पास अगर एंटीवायरस नहीं है, मशीन में ही नहीं है, तो हैक होने के चांसेस हैं। ठीक है, तो फ़ायदे नुकसान तो होते ही हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि जितना मैंने आपको बताया कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा कुकी का। अब मैं बात करता हूं Session के बारे में। देखो Session मतलब क्या होता है, जैसे कि आप बैंकिंग वेबसाइट पर लॉगिन करते हो, देखो यहाँ मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा, ध्यान से सुनिएगा। तो वहाँ पे क्या होता है कि आप लॉगिन करते हो और लॉगिन करने के बाद अगर आप कुछ भी नहीं करते ना, आप लॉग आउट हो जाते हो। ये क्यों करते हैं? वो सिक्योरिटी पर्पस के लिए। ठीक है, एक Session आईडी बनती है आपकी। ठीक है, आप Session में आप कुछ भी आप स्टोर करवा सकते हो, ईमेल करवा सकते हो, पासवर्ड करवा सकते हो, जो आपको आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से लगता है वो सब चीज़ें आप स्टोर करवा सकते हो। अब Session आईडी तो बनती है और वो आपकी कुकी में स्टोर होती है। ये नहीं है कि ईमेल भी स्टोर हो रहा है, जो जो चीज़ें Session में सब स्टोर हो रही है, ऐसा ऐसा नहीं होता। खाली Session आईडी आपकी स्टोर हो जाती है कुकी के अंदर। अब आपके पास अब भाई एचटीटीपी क्या है, स्टेटलेस है, ठीक है, जो भी आप रिक्वेस्ट करते हो। अब वहाँ पे क्या है कि जितने भी पेजेस हैं आपके, उनके बीच में अगर आपको स्टेट मेंटेन करनी है तो आपको Session यूज़ करना पड़ता है। सबके आप एक पेज पे हो, लिखा आ रहा है वेलकम अजय, आप हर पेज पे चाहते हो Session की वैल्यू को रिटेन करवाना, तो आपके जितने भी पेजेस हैं वो सारे स्टेटलेस हैं, उनके बीच में स्टेट को बनाने के लिए वी यूज़ Session. ठीक है, अब सर्वर पे को नहीं पता होता, जैसे आपका सिस्टम आप लॉगिन करते हो तो आपके सिस्टम को पता है कि अजय है ये या विजय है, सर्वर को नहीं पता होता। तो इसीलिए हम Session बनाते हैं और Session सर्वर एंड पे बनाया जाता है, क्लाइंट मशीन पे ही बना सकते हो आप। ठीक है, सर्वर एंड पे बन गया और डिफरेंट पेजेस हैं आपके, जो आप रिक्वेस्ट करोगे Session बना होगा, नेक्स्ट पेज पे जाएगा, फिर आप लॉग आउट भी करते हो, Session को एक्सपायर करते हो। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट है गाइस Session का, सर्वर पे बनता है। जितने भी पेजेस हैं वो सारे स्टेटलेस हैं, उनके बीच में स्टेट को मेंटेन करने के लिए वी यूज Session. ठीक है, तो कुकी और Session समझ आ गया। इसके अलावा कुछ और हो तो कमेंट सेक्शन में लिख देना। तो जितने भी थॉट्स आ रहे हैं मैं ट्राई कर रहा हूँ कि सब कुछ आपको बताऊं। एक और बात देखो, बात से बात याद आ गई, कुकी में को आप जब चाहे एक्सपायर कर सकते हो। अगर आपने जो भी एप्लीकेशन बनाई है उसमें आप कुकी जो जो चीज़ें आप सेट करवाना चाहते हो उसे आप अपने हिसाब से एक्सपायर कर सकते हो। तीस मिनट की करनी है, बीस मिनट की करनी है, इस तरीके से। ठीक है, अब ये कुकी हो गया और Session हो गया। इसके साथ दो चीज़ें और आती हैं जो बहुत आजकल लोग यूज़ कर रहे हैं, वेब storage एपीआई।
दो हैं हमारे पास, local storage और Session storage. बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। जैसे अगर आपको टेस्टिंग करनी है, वेबसाइट की परफॉर्मेंस टेस्ट करनी है, local storage का यूज़ बहुत ज़्यादा होता है। और local storage और Session storage को अगर आपने देखना हो तो कैसे देखेंगे? ब्राउजर पे जाओ, राइट क्लिक करो, इंस्पेक्ट करो, नेटवर्क पे जाओ, storage पे जाओ, तो local storage भी दिखेगी और Session storage भी दिखेगी, तो वहाँ पे आप देख सकते हो। तो local storage में क्या होता है, डेटा आपका की और वैल्यू की फॉर्म में स्टोर होता है। तो एच टी एम एल फाइव के अंदर local storage और Session storage दोनों आए थे, ठीक है। तो अगर आपका एच टी एम एल फाइव है तो आप local storage को इंप्लीमेंट भी कर सकते हो और Session storage को भी इंप्लीमेंट कर सकते हो। सर है क्या ये? देखो, आप अपने ब्राउजर के अंदर ना आपको कुछ storage मिलती है, वही आपकी local storage और Session storage है, तो वहाँ पे आप डेटा को स्टोर कर सकते हो। साइज़ की बात करें तो दो एम बी से दस एम बी तक आप डेटा स्टोर कर सकते हो, जो बहुत ज़्यादा होता है Session storage में भी और local storage में भी। बट एक बहुत बड़ा डिफरेंस है, अगर आप Session storage यूज़ करोगे तो जो भी आपका डेटा स्टोर है, जब तक आपका ब्राउजर ओपन है वो डेटा रहेगा, जैसे ही ब्राउजर बंद डेटा खत्म। बट local storage में ऐसा नहीं होता, आपका चाहे ब्राउजर दस बार बंद हो रहा है, आप सिस्टम बंद कर रहे हो, आपका डेटा जैसा है वैसा ही रहेगा। बहुत लोग इसका यूज़ टेस्टिंग पर्पस के लिए भी यूज़ करते हैं। अगर आप कोई आपके पास रेस्टफुल डेटा आ रहा है, कोई वेब सर्विस हिट करवा रहे हो, डेटा आ रहा है, आप local storage में स्टोर करवा दो, ठीक है। बहुत लोग अपनी एप्लीकेशन में भी यूज़ करते हैं। अगर आप देखोगे ना, गूगल पर सर्च करोगे कौन कौन सी एप्लीकेशन है जो local storage का यूज़ कर रही है, बहुत लोग यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं मैं आपको बताता हूँ। देखिए, बार बार आप सर्वर को हिट करोगे तो वो लोग क्या करते हैं, कुछ कुछ फंक्शनैलिटी के लिए जो आपकी रिक्वेस्ट जा रही है वो डेटा आपके local storage में सेव हो जाएगा आके। कभी आप अमेजन फ्लिपकार्ट खोलना और उसके बाद अपना इंस्पेक्ट वाला टूल खोलना और local storage देखना, तो कुछ डेटा आपका आएगा और वहाँ पे सेव हो जाएगा, ठीक है। देखना, कभी नोटिस करना। तो नेक्स्ट टाइम सर्वर पे रिक्वेस्ट ना जाके आपके local storage से उठा लेगा। नेक्स्ट टाइम सर्वर पे ना जाके आपके local storage से उठा के आपको डेटा दिखा देगा इस तरीके से। तो local storage में खास बात क्या है, साइज तो दो एम बी से दस एम बी के तक होता है, पर जैसे ही ब्राउजर बन गया डेटा वहीं पे रहेगा, जब तक आप मैनुअली डिलीट नहीं करोगे, जब तक आप एक्सप्लिसिटली डिलीट नहीं करोगे, राइट। तो ये होता है local storage और Session storage, जहाँ पे आप डेटा को स्टोर कर सकते हो अपने ब्राउजर के अंदर ही आपको मेमोरी मिलती है, वहाँ पे आप स्टोर कर सकते हो, ठीक है। तो वेरी इंटरेस्टिंग। तो कुकी हो गया, Session हो गया, local storage हो गया, Session storage हो गया। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सब चीज़ें आपको अच्छे से समझ आ गई होंगी और आप किसी को अच्छे से आप एक्सप्लेन कर पाओगे। बाकी गाइस, Session हाईजैकिंग, जो हम गूगल से लॉगिन करते हैं, फेसबुक से लॉगिन करते हैं, ये सब कैसे काम करते हैं, इन पे मैं अलग एक वीडियो जरूर बनाऊंगा और आपको अच्छे से बताऊंगा। फायरवॉल क्या होता है, जितनी भी टर्म्स हैं ना, जब हम किसी कंपनी में काम करते हैं वहाँ पर जो एप्लीकेशंस बनी होती हैं, एक एप्लीकेशन दूसरे एप्लीकेशन से इंटरेक्ट कर रही है, बीच में फायरवॉल होते हैं, कैसे लगाए जाते हैं, ये सब मैं आपको कॉन्सेप्ट इस फॉर्म में बताने की कोशिश करूंगा। Thank you so much guys for watching this video. अगर अच्छा लगा हो तो इस एफर्ट के लिए एक लाइक तो बनता है। बाकी अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर जरूर करना, क्योंकि आपका एक शेयर काफ़ी लोगों की हेल्प कर सकता है। और मैं हमेशा कहता हूँ कि जितना आप नॉलेज को शेयर करोगे आपकी नॉलेज ही अप होगी।
That's it, मिलता हूँ गाइस बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन ध्यान रखिए। बाकी अगर आपको हमारे चैनल की वेब होस्टिंग चाहिए, डिटेल डिस्क्रिप्शन में, वहाँ चेकआउट कर सकते हो, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। बाकी technical Suneja लाइव है गूगल पे, वहाँ जाके आप आर्टिकल्स पढ़ सकते हो और सोर्स को डाउनलोड कर सकते हो। Thank you so much guys for watching this. मिलता हूँ बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन ध्यान रखिए अपना, टेक केयर, बाय एंड जय हिंद।